मैं आज के सौसर पर आप सबसे फ़स्ट करना चाहता हूँ भायोबेनों लोग तंद्र में हर दल को हर व्यक्ति को अपनी बात को कहने का पुरा धिकार है लेकिन लोग तंद्र की आड में अभी व्यक्ति की स्वतंद्रता की आड में तोड़ फोड़ और सारजनिक संपत्य को नुकसान पहुचाने का लिकार किसी को नहीं अभी व्यक्ति की आजादी के नाम पर देश को विखंडन की और धकेलनी की किसी भी व्यक्ति और किसी भी संगठन को इजाज़त नहीं दी जा सकती है और इसी लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने तै किया कि जिन लोगों ने लोगतंद्र के नाम पर आगज़नी की सारजनिक संपत्य को नुकसान पहुचाया इसकी भरपाई भी उनी लोगों से हम लोग करेंगे और इसी कारवाई को आज उत्तर प्रदेश सरकार ने आगे बढ़ाया है आज वही लोग आज आ रहे हैं कि साथ गल्टी हो गई और जब वो पद्रवियों को लगा है कि अब उनकी दाल नहीं करने वाली है क्योंकि पहले तो पद्रवियों के पैर चूकर के सरकारें उनकी मन्नत करती थी कि भईया मान जाओ तुम्हें हम ये देंगे और हमने का कि देखे हम सुविता गरीब को देंगे किसान को देंगे नौजमान को देंगे महलाओं को देंगे समाज में बिना भेदवाव सासन की योजनाई दी गई है और दी जा रही है लेकिन उपद्रवियों से सरकारी संपत्य और पब्लिक प्रॉपर्टी को डैमेज करने की कीमत भी वसून में काकार सरकार करेगी और अगर देश के विरुत नारेबाजी किसी ने की तो फिर देश द्रोई धारा में बंद करने की कारवाई भी उनके खिलाब करने की तयारी सरकार ने तय किया है और आज उसी से लोग घबरा उठे है जो लोग कल तक सीमी के आवान पर प्येफाई के आवान पर जगे जगे आपजनी की घटाओं को अंजाम दे रहे थे आज उनको लगने लग गया कि अब अवैद रुप से बनाई गई प्रोपर्टी जब तो हो गई तो वे लोग तो दुम दबा करके बैढ़ गए अब अपनी महनाओं को और बच्चों को आगे करके जगे जगे माहोल खराब करने का प्रियास कर रहे हैं आप चिंत्या की कोई बात नहीं सारे मामलों को सरकार और प्रसासम अपने तरीके से समाधान भी निकालेगा आंदोलन और अपनी बात को रखने का अविकार प्रतेग को है लेकिन इसके नाम पर उपद्रा और देश द्रोही किर्टे करने की चूट किसी को नहीं होगी